जय राधा मादव कुञ्ज बिहारे गोपी जनवल भांगिरिवर धारे गोपी जनवल भांगिरिवर धारे जशो दानन्दना ब्रज जनर रंजना जशो दानन्दना ब्रज जनर रंजना जमुनातीरवन चारे जमुनातीरवन चारे जय राधा मादव कुञ्ज बिहारे जय राधा मादव कुञ्ज बिहारे गोपी जनवल भांगिरिवर धारे गोपी जनवल भांगिरिवर धारे जशो दानन्दना ब्रज जनर रंजना जशो दानन्दना ब्रज जनर रंजना जमुनातीरवन चारे जमुनातीरवन चारे जय राधा मादव कुञ्ज बिहारे जय राधा मादव कुञ्ज बिहारे जय राधा मादव कुञ्ज बिहारे जय राधा कुञ्ज बिभंठा कुञ्ज बिभंठ तरिम्ना छुन दान्दन्द बिहारे जय राधा फिरा भ। बिभंठा परीबर जगाचार्या श्टत्तर सत्षिषिमाथ इस दिवायं ग्रेशल बक्तिसिद्धांत सास्वथागुरु महराश्र प्रपाद कीजय अनन्त को टी वैस्नकृंद कीजय नमचार्यस्वला अरिधा स्था कुर कीजय प्रेंसकहुस्ष्ण चैतन्य पर्पनित्यानन्द श्रिया द्वैत गदाधर्शिवासादी गोडबक्त बुरंद कीजए शेष्वे राधा खृष्ण गोगोपिनात श्याम कुणडराधा कुणडगे गोपरधन कीजए ब्रजों व रंधा अवंधाम की जए, eraser पुरफड याँताम की जए, यगणनात पुरृधाम की ज ज, गंगामाई की ज, यम्नामाई की ज, भक्तिदेवी की ज, फ।ुसि-मahrाणिक की ज, समावेतव sevक्तव रंध की ज, निताय् गॉर प्रहन दे, ओ ग्लोरिष्ट आसंब्ली बोरिष्ट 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 आसंब्ली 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 आसं कौंसा स्लोक नूम्बर है? 22, 23, 24 and 25 कौंसा स्लोक नूम्ण नूम्ण भगवते वासुदे वाया ओम्ण नूम्ण भगवते वासुदे वाया ओम्ण नूम्ण भगवते वासुदे वाया आज हम स्रिमद भगवतेम का आठवासकन्द आठवाद्याए उसलोक संख्या बाइस, तेस, चोईस, पच्चिस, कस्चित चीर आयू ना ही शीलमंगलं क्वचित अपी अस्ति ना वेद्यं आयूशा यत्र उभयं कुत्र चा सहा अपी आमंगलाः समंंंगलं कस्च ना कांक्षते ही मामं कस्चित चीरायू नही शीलमंगलं तस्याह श्रियहा त्री जगतह जनकह जनन्या वक्ष निवासम अकरोत परमम विभूतेहे श्रीहि स्वाहा प्रजाहा सकरुनेन निरिक्षनेन यत्र स्थीत एध्यत सअधिपतिन त्रिलोकान तस्या स्री स्त्री जगतो जनको जनन्या वक्ष निवासम अकरोत परमम विभूतेहे स्रीहिस्वा प्रजाह सकरुनेन निरिक्षेन यत्र स्थीत एध्यत साधिपतिन त्रिलोकान तस्या स्री स्त्री जगतो जनको जनन्या वक्ष निवासम अकरोत परमम विभूतेहे स्रीहिस्वा प्रजाह सकरुनेन निरिक्षेन यत्र स्थीत एध्यत साधिपतिन त्रिलोकान तस्या स्री स्त्री जगतो जनको जनन्या वक्ष निवासम अकरोत परमम विभूतेहे स्रीहिस्वा प्रजाह सकरुनेन निरिक्षनेन यत्र स्थीत एध्यत साधिपतिन त्रिलोकान त्रिक्ष निरिक्ष निरिक्ष निर्क्ष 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 प्रिवार प्राट्सात। करवा परशा निवाशा मकरत परमं मुझे जोगे इस आप्र जाश मुरूने नेग्रीश दिना शिल्या आजाज में देशा ना जात्रा इवेख्यातों शादिपोर्थिन देन लखा इदिनिक आट करा circuit साथकरिंद करते हम इंख साथक्र Carmichael साथक्रेंश 始終 हाग और चांग सम्थले कि इब शमर साथक्रां प्रुण सस्वाह प्रिश्ट पाजय के लेफ ऩर्णी निंशेश तस्या उसका स्रियह लक्ष्मी त्री जगतह तिनो लोग के जनकहब पिता जनन्या माताका वक्षः वक्षस्थल निवासं निवास अकरोत बनाया परम परम विभुतेहे इशर्यवानका श्रीह लक्ष्मी स्वाह अपने प्रजाह वंशज सकरुने न करुणा से युक्त निरिक्षणे न द्रश्टी फेरते हुए यत्र जहां स्थीत रहते हुए एध्यत यत वृद्धी की सअ अधीपतीम महान निर्देश को तथा नेताओ सहित त्री लोकान तिनो लोकों को अनुवाद और ताकपर्यश शिमदेशी बक्ति विदान स्वामी श्रु प्रवपात के द्वारा भगवान तिनो लोकों के पिता है और उनका वक्षस्थल समस्त अईश्वर्यों की स्वामी नी धन की देवी माता लक्ष्मी का निवास है लक्ष्मी जी अपनी अनुकुल तथा कृपा पूर्ण चितवन से तिनो लोकों तथा उनके निवासियों और अधिपतियों देवताओं के आईश्वर्यों को बढ़ा सकती हैं लक्ष्मी जी की च्छा अनुसार भगवान ने अपने रदय को उनका वासस्थान बनाया और जिसमें वे अपनी चितवन से हरे को देवताओं तथा मनुश्य को भी उपकृत कर सकें दुसरे शब्दों में चोंकि लक्ष्मी जी नारायन के वक्षस्थल पर निवास करती हैं अतव जो भी भक्त नारायन की पुझा करता हैं उसे वे देखती रहती हैं जब वे यह जान लेती हैं कि कोई भक्त नारायन की भक्ती करने के पक्ष में हैं तो वो उसके सारे आईश्वर्य का सहज वर्दान देने के उद्यत रहती है कर्मी जन लक्षमी की पुजा पाने का प्रेत कर रहे हैं किन्तु नारायन के भक्त नहोने से उनका आईश्वर्य क्षणिक होता है नारायन की सेवा में लिप्त रहने वाले भक्तों का आईश्वर्य कर्मियों जैसा नहीं होता भक्तों का आईश्वर्य उतना ही स्थाई होता है जितना की स्वयम नारायन का है ओ मझ्यानति मिरंधस्य ज्यानजन श्वालाकया चक्षवल्मिलितन जेना तस्मय स्री गुरुवे नमहा श्री चैतन्यमनो भिस्थं स्थापितं जेन भूतले स्वयम रूपकादामयं ददातिस्वपदांतिकं वंदेहं श्री गुरो श्री जुता पदकमलं श्री गुरुन वैष्ण वाउस्च स्री रूपं साग्रजातं सहगना रगुनातन वितंतं सजीवं साद्वैतं सावदूतं परिजन सैतं क्रिष्ण चैतन्यदेवं श्री राधा क्रिष्ण पादां सहगना ललिता श्री विशाखान ताश्य ए क्रिष्ण करुना सिंदो दीन बंदो जगत्पते गोपेष गोपिका कांत राधा कांत नमस्तते तप्तकांचन गौरांगी रादे वरंदा वनेश्वरी वरिषभानू सुते देवी प्रणमामी श्री हरिप्रिये वांचा कल्पतरुब्यस्च कृपासिंदुब्यवच पतिता नाम पावनेभ्यो वैष्ण विभ्यो नमो नमाह नमाह ओम विष्ण पादाय कृष्ण प्रिष्णाय भूतले श्रीमते भक्ति विदांत स्वामिनिति नामिने नमस्ते सारस्वत देवे गौरवानी प्रचारिने निर्विशेश शुन्यवादी पास्चात्य देशतारिने जैशे कृष्ण चैतन्या प्रभुनित्यानंद श्यद्वै तगदाधर शिवासादी गौरबक्त वृंद हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे समुद्र मंथन में अभी लक्ष्मी जी प्रकट हो रही है शुकदेव गुष्वामी उसके आगमन के लिए काफी सराना करते हैं तो बाइस वे स्लोक में कुछ मंगल, सुमंगल, अमंगल, इत्यादी प्रभाव की बाते करते हैं 22 वे स्लोक में ये कहते हैं हो सकता है कि कोई दिरगायू हो किन्तु वे अच्छे आचरन वाला या मंगलमई न हो किसी में मंगलमई तथा अच्छा आचरन दोनों ही पाए जा सकते किन्तु उसकी आयूस निश्चित नहीं होती यद्यपीज शीवजी जैसे देवताओं का जीवन शाश्वत होता है किन्तु उनकी आदते अमंगल सुचक होती है जैसा किस मशानमेवास अन्य लोग सभी प्रकार से योग्य होते हुए भी भगवान के भक्त नहीं हो सकते लक्ष्मी जी की वफादारी उन्होंने नारायन को क्यों चुना तो उसकी चर्चा सुकदेव गुस्वामी आगे बढ़ाते हैं और कहते हैं सुकदेव गुस्वामी ने आगे कहा इस प्रकार पुरी तरह से विचार विमर्ष करने के बाद धन की देवी लक्ष्मी ने मुकुंद को पती के रूप में ग्रहन अवरन कर लिया यद्यपी वे स्वतंत्र हैं और उनकी कभी भी नहीं खलती है थी वे समस्त दिव्य गुणों और योग शक्तियों से युक्त हैं अत एव सर्वाधिक वांचनी हैं भागवान का चरीत्र तो सर्वत कृष्ट होते हैं इसलिए इनके चरीत्र के अनुसार इनको ही पती वरन किया जाता है यह स्वाभाविक होता है तात्परियो में प्रभुपात क्या कहते हैं कि भगवान मुकुंद आत्म निर्बर हैं, चोंकि वे पूर्ण स्वतंत्र हैं, अत एव उन्हें न किसी आश्रई की आवशक्ता थी, न लक्ष्मी देवी के सानिद्य की, फिर भी लक्ष्मी देवी ने उन्हें पती रूप में स्विकार किया। लक्ष्मी देवी का चरित्र, विश्वत भक्ती वाला है, वो अपने हीत में सेवा नहीं करोना चाहती है, भगवान के हीत में सेवा करना चाहती है। सेवा करने से भक्तों का अनायास ही, हीत होता है, पर लेकिन जो इच्छा अपने हीत की रखकर सेवा करता है, तो वो अमंगल कहलाता है। अन्या भिलाषिता सुन्यम ज्ञान कर्मादना अवृतम आनुकुलेन कृष्णानु शिलनम भक्तिरुत्तमा। उत्तम भक्ती भगवान की अनुकुलता पर आधा रखती है। भगवान यहाँ स्वतंत्र है, जब चाहें चले जाते है। हमारे जीवन में, भवतिक जीवन में अमंगल कितना है। शिवजी का उदाहरन अमंगल में है, क्योंकि इनकी आदत है स्वसान में अवास करना। पवित्र होते हुए भी बहारी आदत यह बताए गई है। तो यह इच्छनी यह नहीं है। भवतिक और आध्यात्मिक में क्या फरक होता है। पर फिर भी किसी संजोग वशात किसी को ऐसा रुख अपनाना पड़ता है। संजोग वशात। शिवजी का धर्म है बगवान की किस तरह सेवा करें। तो सुष्टी का विसर्जन करने में मदद करें। और विसर्जन में इनको बहुत प्रकार से जैसे तांडव नृत्य करना पड़ता है। और कुरुधित होना होता है। और ये सारे शिवजी के लक्षन बाहर निकलते हैं। सारी जिन्गी माला करते रहते हैं अपने निजी स्वभाव में भगवान का नाम लेते हैं। महा शंकर्षन जप करते हैं। क्योंकि वो दुसरे शंकर्षन एक वईकोंट में से आये जिन्होंने महा विष्णु का स्वरूप लिया। लेकिन उनकी द्रष्टी ने परावर्तित रूप शिवजी का दिया। जो त्रिगुण आत्मक होते हुए भी शिवजी चोंके और महा सदाशीव के नाम से जाने जाते हैं। और हमेशा भगवान के नाम जब करते रहते हैं। उससे इनकी पवित्रता बनी रहती हैं। लेकिन इनके विस्तारों को देखो, जब रुद्र ग्यारा ग्यारा रुद्र हुए, रुद्रा आनाम शंकर श्चास्मी करके भगवान ने शंकर, याने शंकर शंका, शंकर में रुपांतर जब हुआ, तब उनकी आदतें विरक्ति के लिए ऐसी जगा जाओ। विरक्ति के लिए, जहां कोई आपका पीछा रखे, नहीं तो भगवान श्चीव जी आसुतोष हैं, पीछे पढ़ते ही रहते हैं, उनकी भक्ति में भंग कराने वाला वो भसमास्तूर था, और रुद्रासूर भी कहते हैं उसे, भृतासूर ने शिव जी को बुलाया जबर जस्ति से, अपने मासपेशी इत्यादी सब अमंगल कारी कारी में दारी। जबर जश्ति से शीव जी को बुला रहा है आशिरवादों और शीव जी को आना पड़ा मजबूर होना पड़ा तो इत्रिगुन आत्मक माया शीव जी को छूगई और देचुके बरदान क्या दिया मैं जिसके मत्थे पर अपना हाथ रखू स्पर्श करू वो मत्थे का हजार टुकड़ा हो जाएं और पीछे पड़ा शीव जी के तब मुश्किली में आ गए हैं भगवान के भक्त को भगवान बचाते हैं स्वएम अपनी रक्षा नहीं कर पाते हैं तो भगवान स्वतंत्र हैं लेकिन शीव जी स्वतंत्र नहीं कहे गए लक्ष्मी जी स्वतंत्र भगवान की सेवा गर्ने में अपनी स्वतंत्रता बताती हैं और जबकि भगवान लक्ष्मी की अपेक्षा नहीं करते हैं कैसे समझोगे लक्षमी जी कि हम बहुत चिंता करते हैं आई है और कब चली जाएगी ओ लक्षमी जी कब चली जाएगी हम उसकी चिंता में रात दिन सोते भी नहीं सिर्फ लक्षमी आए तो हम जड़ा ठीक रहें ऐसे भावना करते हैं बिना लक्षमी अपना जीवन ही नहीं चलेगा कहीं से भी लाओ मार मचोड के या रिश्वत देकर भी कुछ तक करो ज्यादा लक्षमी आए तो लक्षमी कब चली जाएगी वो हमारे चिंतन में रहता है चिंतन चिंता और चिता तिनों समान जो जलाने वाली है और यहां भगवान स्वयम स्वतंत्र है स्वराट सब कुछ जानते हुएं भी अपनी स्वतंत्रता रखते हैं इनको लक्षमी की आवशक्ता नहीं है लक्षमी को भगवान की आवशक्ता है और लक्षमी जी इतनी पवित्र है वो सिर्फ भगवान की सेवा करने चाहती है चाहे भगवान की सेवा निलती है ना मिलती है वो तो वो चिंता गरती है गबराती है भगवान कब चले जाएंगे कब चले जाएंगे और हम चिंता करते लक्ष्पी जी कब चले जाएगे कितना अंतर है तो विश्वत भक्ती के लिए लक्ष्पी जी का यहां उधारन दिया है उसने जान भूज़कर भगवान को क्यू चुना वो अकलमंदी है क्योंकि बाकी तो सब चले जाने वाला हैं, यहां भगवान चले जाएं, फिर भी भक्ति नहीं चली जाएगी, इतना हमें विश्वास रहता हैं, कुछ भी हो, अपनी भक्ति न हो जाएं, तो ऐसी भावना में लक्ष्मी जी द्रड़ हैं, तो भगवान उनको स्विकारते हैं, भक्तों को स्विकारते हैं, भक्तों को आप्त जन मानते हैं, कि भगवान के और तो कोई नहीं समंदी होते ही नहीं, भक्तों के सिवाएं, समंद भी बना लेते हैं, अपने आप किसी को मा बना लेते हैं, किसी को पिता बना लेते हैं, जबके इनको कोई यह सब के पिता होते हुए भी इनको ऐसे पिता की आवशक्ता क्या रहे गई अरेश्वत अंत्र इच्छा है इन पर आप कैसे विवेचन कर सकते हैं तो भगवान आत्म निर्भर है जोकि वे पूर्ण स्वतंत्र है अत्यव उन्हें न किसी आश्रई के आवशक्ता थी न लक्षमी देवी के सानिध्य की फिर भी लक्षमी देवी ने उन्हें पत्ती रूप में स्विकार किया जानना चाहिए यह बिना जाने भगवान की पास जाने का मत सोचो हमें उनकी सेवा करने के लिए इच्छा होती है ऐसा है नहीं कि जबर जस्ती से हम उसको पकड़ के यहीं रखेंगे और अपनी इच्छा चलाएंगे नहीं भगवान की इच्छा सर्वपरी होती है और उनके निर्देश में ही चलना चाहिए चैतन महाप्रभु ने क्या कहा है आशलिष्यवा पादरताम पिन्नस्टुमाम अधर्शनाम मर्मम हताम करोतुवा यथात थावा विददातु लंपट मत प्राणस नाथस्तु सेवनापर लंपट क्या होता है पता है यह किसी की सुनता नहीं किसी की सुनता नहीं अपनी सुनाना चाहता है बच्चे भी कभी कभी यह लंपटता का प्रदर्शन करते हैं जब इनको भौतिक तीन गून नचाते रहते तब किसी का सुनते नहीं जब जवानी आने लगती है तो पागलपन भी साथ में आता है क्या न करें कुछ भी उनका परोसा नहीं कर सकते हैं माबाप विचारे इतने देखरेक रखे पर भी बच्चे ऐसे लंपट स्वरुप्तारन करना चाहते हैं तो यह मिध्या अनुकरण तो है ही लेकिन भगवान की लंपटास का कोई उदारन हमें नहीं स्विकारना होता है क्योंकि हम परतंत्र हैं वो स्वतंत्र हैं स्वराठ है तो जो भगवान के वचनों को नहीं स्विकारता है तो भगवान को भी नहीं स्विकारता है स्वाबायुक बन जाता है उसके लिए नास्तिक बनना आगे कहते हैं तस्याम संदेश उसतिम नवकंजमालाम माध्यम अनुद्रुवब्रत वरुथ गिरो अपि धृष्टाम तस्थव निधाय निकटे तदूरस्वधाम स्वरीड हास विकसेन यननेन याता भगवान के पास जाकर लक्ष्मी जी ने नविन कमल फुलो की माला उनके गले में पहना दी जिस से चारो और मदू की खोज में दिरे दिरे गुंजार हो रहे थे तब भगवान के वक्षस्थल पर स्थान पाने की आशा से वह उनके बगल में खड़ी रही और लज्जा से भरा उनका मुख मुस्करा रहा था भगवान के पास वो अपनी हाथ में जो वर्माला लिये खड़ी थे तो उनकी पास जाकर उनको पहना दी और खड़ी रही और उसके मन की जो आशा थे कि वो भगवान के वक्षस्थल पर बनी रहे तब भगवान ने ये इच्छा उसकी पुरी करी है तब तिनो लोग के पिता है भगवान और उनका वक्षस्थल समस्त एश्वरियों की स्वामिनी जो धन की देवी माता लक्ष्मी का निवास है लक्ष्मी जी अपनी अनुकुल तथा कृपापुर्ण चितवन से तिनो लोग का तथा उनके निवासियों और अधिपतियों देवताओं के अईश्वरियों को बढ़ा सकती है यदि लक्ष्मी ने भगवान को चुने नहीं तो वो अपनी कृपादरश्टिक किसी पर नहीं बता सकती वक्षस्थल भगवान का आगे का भाग होता है और वहाँ आगे से ही पुझा करनी होती है भगवान के पीछे पुझा करने वाले अधर्मी या विधर्मी कहलाते है भगवान की पुझा पिछे से नहीं हो सकती इनके पिछे भाग से नहीं होती है आगे के भाग से ही होती है चाहे ब्रह्माजी को चार मत्था क्यों नहों आगे पिछे सब 360 डिग्री का उनका दिखाओ हो फिर भी भगवान को आगे से ही पुझा करनी होती है प्रमा जी को बगवान की पुजा आगे से ही होती है पीछे अधर्म कहलाता है तो धर्म के अनुसार चलने के लिए लक्षमी जी को ता आगे ही रेना चाहिए जब बगवान की सामने भक्त आकर उनकी पुजा, सराना, बंदना, नवदा बक्ती कोई भी प्रकार से भक्त लोग करते हैं तो लक्षमी जी भी उनको देख सकती है अकेले भगवान की पुजा करने से लक्षमी देवी की भी पुजा होती है क्योंकि वक्षस्थल्प है जो अमंगल कारी लोग है जो अपना ही हित नहीं चाहा दे वो सिर्फ लक्षमी जी की पीछे पढ़ते हैं भगवान के पीछे नहीं पढ़ते हैं लक्षमी जी का वास सदा भगवान के पास होता है अन्यता नहीं यह पता नहीं लक्षमी और सरस्वती दोनों को उठा के ये मायावादी लोग गनेश की साथ बिठा देते हैं और भगवान को छोड़ देते हैं तो ज़्यादा तर फोटो में क्या दिखते हो गनेश जी सरस्वती और लक्षमी ये तिनों का ही त्रिपुटी वाला फोटो मिलेगा आपको भगवान मिलेंगे ही नहीं लक्षमी जी को सिर्ध धन लक्षमी बनाने के लिए वो तैयार है बहुत सारे सोना की मोहरे हाथ में से निकलती है ऐसा फोटो अच्छा हमें चाहिए तो उसके पीछे भावना अमंगल कारी है क्योंकि भगवान कहा है और भगवान तो सर्वव्यापी है तो इस फोटो में भी है वो तो देखते रहते लेकिन लक्षमी जी के देखने की जो क्रिया है और हमारे जो क्रिया है हमारी क्रिया है साव बिरोधी है हम सिर्फ लक्षमी को देखना चाहते है और लक्ष्मी जी का जो वास भगवान के वक्षस्थल पर है उसके हम चिंता ही नहीं करते हैं अब साउथ इंडिया में जाओ श्री सम्परदाय में लक्ष्मी नरायन की सेवा करते हैं तो लक्षमी जी की मोहरे बनाकर भगवान के गले में डालते हैं, कि दिखो यहां मुं बेठाए हैं। तो जो भगवान को देखना जानते ही नहीं, तो यह लक्षमी भी कैसे दिख पाएंगे। इसलिए भगवान के स्वरूप और वैश्ण वसंप्रदाएं में भगवान के आध्यात्मिक स्वरूप से हमें समझना होता हैं और बाद में दर्शन करना होता है। तो इस तरह हमें यहां समझाया जाता है कि समुद्र मंधन में लक्षमी जी आई है और सब का कल्यान करने के लिए है। लेकिन किन लोगों की क्या भावना है? असुरों की भावना भी बताई गई है और देवताओं की भावना भी बताई है. लक्ष्मी जी हर एक व्यक्ति पर कृपा करेगी. लेकिन अमंगल भावना वाले कनाश भी करेगी. ऐसा नहीं कि कि लक्ष्मी जी ने वो ब्रगुमुनी ने भावान की चाती पर लात मारा. इसलिए लक्ष्मी जी ने शाप दिया. मेरे पती को लात मारी, अब में तुम्हें लात मारूंगी. ऐसे सारे भ्राह्मन लोगों को शाप दिया है. ब्रुगुपती भ्राह्मन थे, ब्राह्मन के सरदार थे, नायक थे, तो इनको लात मारी. तो कि मैं भी ये अपमान का बदला लूंगी. तो भ्राह्मनों की पास लक्ष्मी जी जाती ने. लेकिन यदि ब्राह्मन भक्त हो तो, ब्राह्मन यदि भक्त हो तो, अवश्य देखेगी, क्रिपा करेगी. इसलिए भक्तों को अपनी रख रखाव के लिए अलग से वेवस्था करनी नहीं होती. हमें जहां तक पूर्ण विश्वास नहीं रहता भग्वान पर, तो लक्ष्मी जी पर भी पूर्ण विश्वास नहीं रहता. हम मानते होंगे, लेकिन अपने हर रोज के व्यवहार में हम अनुभव नहीं कर पाते हैं. तो इसलिए समुद्र मंथन में हमें अपने दिमाग पर भी मंथन करना चाहिए. और अवश्य ऐसी बुद्धी और अनुभुती हमें प्राप्त होगी, जैसे हम भगवान के विशुद्ध भक्ती में लक्ष्मी जी का उदाहरन दिख कर भी कर पाएंगे. किसी को कोई प्रश्णा है? कोई प्रश्णा है? कोई हिंदी में जानकर तो तो बंगाली में भाशांतर कर सकता है. कोई समझ में आया? कोई प्रश्णा है तो बो. कोई प्रश्णा है? हमें अपनी अलग से विवस्था नहीं करनी होती है. जब भगवान की सेवा के लिए ब्रमिचारी बने है, तो अपना रख रखाओ निभाओ तो हो जाएगा. बक्तों को कोई भुखे नहीं मारता है, सरवप्रता है, बक्तों को कोई नंगा नहीं रखता है, बक्तों को हमेशा आश्रे मिलता है, लेकिन ये जो विश्वास कमजोर होतो, बहुत परिशानी आएगी. लेकिन व्यवस्था तो सभी पराबर है, व्यवस्था तो सभी पराबर है, हम अपनी छोटी बुद्धी से यदी देखते हैं, तो हमारे उपरी अधी कारी को तो जड़ा विश्याल बुद्धी से तो देखना होता है. हम शायद गल्टी कर सकते हैं लेकिन हमार से उपर वाले गल्टी क्यों कर रहा है जब सेवा हो रही है तो सेवा में ऐसे विचारों जो बिगनर डारेंगे तो तो ऐसे विचार वाले खुद का अमंगल बुलाते है संस्था को भी कभी कोशना पड़ता है कोई पेसे उठा कर भाग जाता है हुए है मैं लेकिन सारे इस कोम के जगत में उसका नाम जाहर होगा कि ये बगत से साउधान रहो यहां यह कर गया है वहां वो कर गया है ऐसे नहीं कि भक्ती में जो जो किया है वो तो उसका परिणाम तो हमेशा शाश्वत होता है हमेश के लिए होता है लेकिन खुद की जानकारी कमजोर है खुद की अनुभुती कमजोर है खुद अपनी सादना ठिक से नहीं करता है तो सारी कमजोरी आएगी तो इसे लिए मन विचल रहता है हमें अविचल मन चाहिए विचलित होता है ऐसा मन थोड़ा चाहिए तो ये सब भगवान की कृपा से भगवान का नाम हमें मदद करते हैं भगवान का नाम गून रूप महिमा ये सब हमें इसे लिए स्विकारनी होती है कि जो हमें मदद करती है अज्ञानी लोग अबूद कहलाते हैं जिनको अपने ही मंगल आरियों के लिए ज्ञान नहीं है अंजान है तो उनको दुसरों से सुनना चाहिए जीवन में हमें जो जो मुका मिलते हैं भगवान कहते हैं कि हजारों मनुष्य में से सबी जो अपनी पूर्ती के लिए यानि कि पूर्णता में आने के लिए वो मैनत करता है तो कोई ही कर पाता है और ऐसे करने वालों में भी हजारों में से कोई ही भगवान को जानता है तो भगवान तो कितने दूर जानकारी ही हमारी अज्ञानता रुक देती हैं वो जानकारी करने ही नहीं देती हैं इसे लिए हमें मागदर्शन चाहिए भगवान की और आगे सेवा करने के लिए उत्सा चाहिए निश्चायात्मक भाव चाहिए और धैर्य पी चाहिए लेकिन सही मार्ग में चलने वाले को ये सब प्राप्त होता ही है ऐसे हमारी सारी प्रवृत्ती में हमें ये नियम अपनाने पड़ेंगे चाहिए कोई भी क्या कौनसी भी सेवा क्यों नहीं करता और और पांच मिनट बाकी है और कोई प्रशना है जाएश्र प्रवपार्थ गी जाएश्र प्रवपार्द की